Hello aspirants, welcome back to CAREERPUR, welcome back to my channel. तो जैसे कि आपने कल की वीडियो में देखा था, हमने डिस्कस करा था short keys in M S Word. तो इसके अंदर हमने टेन कवर करी थी शॉर्ट कीज जो आपको एग्जाम में देखने को मिल सकती हैं rbi assistant के। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं टेन ऐसी और इंपॉर्टेंट शॉर्ट कीज जो कि एम एस वर्ड में यूज़ होती हैं और आपको एग्जाम में देखने को मिल सकती हैं। काफ़ी कॉमन है ये और ऑलरेडी आपने पढ़ भी रखी होंगी या आपने अपने नॉर्मल डेज में यूज़ करी होंगी जब आप एम एस वर्ड यूज़ करते थे। ठीक है, तो अगर हम पहले सबसे पहले की बात करें तो कंट्रोल पी, कंट्रोल पी आपका यूज़ होता है प्रिंट विंडो ओपन करने के लिए। कोई भी डॉक्यूमेंट आपको प्रिंट करना होता है, आप सीधा कंट्रोल पी दबाओगे और वो प्रिंटिंग आपको प्रीव्यू करने का ऑप्शन दे देगा। सीधा प्रिंट नहीं देगा, आपको प्रिंट व्यू दिखाएगा पहले, आप उसका प्रीव्यू करोगे उसके बाद आप उसको निकाल सकते हो। नेक्स्ट है control O, open the dialog box और page for selecting a file to open. अब जब हम एम एस एक्सेल वर्ड खोलते हैं तो या तो आप ब्लैंक डॉक्यूमेंट खोलते हो और गलती से वो ब्लैंक डॉक्यूमेंट खुल जाता है, तो अगर आपको अपनी पुरानी फाइल जिस पे आप ऑलरेडी काम कर रहे थे उसको खोलने के लिए कंट्रोल ओ प्रेस करना है। ऊपर जाके फाइल में जाके नीचे नहीं खोलनी है आपको, वैसे भी खोल सकते हो बट कंट्रोल ओ करोगे तो आपका शॉर्टकट ईजिली खुल जाएगा। नेक्स्ट है control R, align the right line और selected text to the right of the screen. जैसे कि हमने आपको कल पढ़ा था, कंट्रोल एल से आप लेफ्ट स्क्रीन में कन्वर्ट कर दोगे, मतलब सारा जो टेक्स्ट है आपने सेलेक्ट करा है या लाइन है वो लेफ्ट साइड जाके अलाइन हो जाएगी। कंट्रोल आर से एकदम राइट में हो जाएगी। अब आपका होमवर्क क्वेश्चन है, पिछली वीडियो में बताया था मैंने, एक ऐसा कंट्रोल प्लस एक वर्ड है जिससे जितना भी टेक्स्ट है वो एकदम सेंटर में अलाइन हो जाता है। आप नीचे बताओगे कौन सी की। नेक्स्ट हम बात करते हैं कंट्रोल एस, सबको पता है डेटा को सेव करने के लिए, अपने डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए क्या है control S. Control W, control W किस लिए यूज होता है, close the currently open document. अभी आप किसी डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हो, अगर उसको आपको क्लोज करना है तो क्या करना पड़ेगा आपको, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू करना पड़ेगा। नेक्स्ट है कंट्रोल एक्स, किसी भी सिलेक्टेड टेक्स्ट को कट करने के लिए कंट्रोल प्लस एक्स यूज होगा, कंट्रोल प्लस एक्स यूज होगा cut the selected text. Next है हमारे पास control plus Y, control plus Y किस लिए यूज होता है, redo the last action perform. अब दो चीज़ें हैं यहाँ पे। अब आपको लग रहा होगा कि कंट्रोल जेड से हम रीडू करते हैं, नहीं, कंट्रोल वाई से क्या करते हैं हम, redo the last action performed. अगर आपने कोई एक्शन करा उसको दोबारा करने के लिए कंट्रोल प्लस वाई यूज होता है। मतलब अगर आपने कोई चीज़, अ, कंट्रोल सी करके कंट्रोल we करी, मतलब आपने कोई चीज़ पेस्ट करी गूगल से, गूगल से आपने एग्जाम्पल लेते हैं, आपने गूगल से फोटो ले ली, वहाँ से आपने कॉपी करी, फिर आपने कंट्रोल वी दबाया, अब कंट्रोल we से वो कॉपी तो हो गई, अगर उसको दोबारा करना है आपको सेम चीज़ को कंट्रोल वाई आएगा। और कंट्रोल जेड किस लिए होता है, कुछ भी आपने कर दिया उस उस एक्शन को रिवर्स करने के लिए, हटाने के लिए। जैसे कंट्रोल आपने, आपने सेम एग्जांपल लेते हैं, वहाँ से फोटो डाउनलोड करी गूगल से, मतलब कॉपी करी, कंट्रोल सी करा आपने, अब उसको रीडू करने के लिए तो आप कंट्रोल वाई करोगे। अगर उसको दोबारा बनाना है उस फोटो को, अगर उसको हटा देना है, मतलब आपसे गलती से वो जो काम है वो हो गया, एक्शन परफॉर्म हो गया, तो कंट्रोल जेड दबा देना है, वो रिवर्स हो जाएगा, मतलब हट जाएगा वो, ठीक है। अब नेक्स्ट है control plus L plus shift, क्या होगा, quickly create a bullet point. अब आप बुलेट पॉइंट पता होगा, ऊपर जाके क्लिक करते होगे, वहाँ से बुलेट बनते होंगे। अगर आपको कीबोर्ड से बनाना है तो control plus L plus shift करना पड़ेगा, आपका, अ, बुलेट बन जाएगा।
नेक्स्ट है control plus F plus shift change the font. Font change करने के लिए आप ऊपर जाके फॉन्ट चेक करते हो, आप एक्स्ट्रा बोल्ड करते हो, आप लीक्स पार्टन करते हो, या फिर आप कोई और भी इटैलिक लेते हो, कुछ भी लेते हो, कोई भी फॉन्ट लेते हो, तो कैसे करते हो आप ऊपर जाके लिस्ट में ढूंढते हो। लिस्ट में ढूंढने से बेटर आप क्या करोगे, control plus S plus shift करोगे, आपका फॉन्ट चेंज हो। ठीक है, तो आज की वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। आज के टेन जो हमारे कंट्रोल कीज थे वो हमने पढ़ा पढ़ा दी मैंने आपको। होप करता हूँ एक दो वीडियोस की और आएंगी, एक दो इसके जो पार्ट है और आएंगे shortcut keys in M S Word. काफ़ी लंबी वीडियो बनाने से बेटर है शॉर्ट वीडियो लेके आओ, आपके लिए भी बेटर रहेगा, ईजी पढ़ना। बाकी वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना ताकि कोई भी वीडियो है मिस ना हो। नीचे कमेंट करके बताओ कि वीडियो। Thanks for watching.